नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24, आपके साथ मैं हूं Manak Gupta. आज Chai Wala Interview Bollywood के सुपरस्टार Randeep Hooda का। वैसे तो इनके नाम जबरदस्त सुपर हिट्स की लंबी लिस्ट है, और तो और Bollywood के साथ साथ हॉलीवुड में भी अपना लोहा मनवा चुके हैं। एक्सट्रैक्शन नाम याद आता है एकदम, जैसे ही Randeep Hooda का नाम आता है घोड़े याद आते हैं मुझे, फिर इसके अलावा फिटनेस याद आती है और एक फिल्मों की लंबी लिस्ट नाम आती है। लेकिन आज Randeep Hooda स्टूडियो में आए हैं एक ऐसी फिल्म पर बात करने के लिए जो रिलीज होने से पहले ही वायरल है, उस पर विवाद भी हो रहा है, खूब उसकी चर्चा हो रही है।
जी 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 जी
ऐसा सब्जेक्ट Randeep Hooda ने इस बार चुना है जो अब तक किसी ने हिम्मत नहीं की थी। Veer Savarkar, विनायक दामोदर Savarkar. कुछ लोग तो Veer Savarkar कहने पर भी कहते हैं वीर क्यों कहते हैं उनको।
जी बिल्कुल कहते हैं। आ, देखिए, इसको शायद इस टॉपिक ने मुझे चुना था, आ, पर जब मैंने, जब मैं एक अभिनेता के तौर पे जब इसमें आ, मेरे को साइन किया गया तो, तो मुझे लगा कि हाँ, Savarkar जी के बारे में मैं जानता हूँ। मुझे बस सबसे बड़ा कंसर्न यही था कि मैं उन जैसा दिखता नहीं हूँ, तो वो कैसे अचीव होगा। फिर मेरे को लगा Savarkar जी के बारे में जानता हूँ, पर जब मैंने सोचा, और मैं काफ़ी हिस्ट्री पढ़ी थी, मैंने हिस्ट्री स्कूल में हिस्ट्री मेरा सब मोस्ट फेवरेट सब्जेक्ट होता था, पर एक्चुअली में जब मैंने सोचा तो मैं उनके बारे में कुछ जानता ही नहीं था, एक्सेप्ट फॉर वो काला पानी गए थे, उसके अलावा कुछ पता ही नहीं था उनमें।
ओह।
तो that's when I started questioning कि हमें क्यों नहीं पता है उनके बारे में।
जब ये सब्जेक्ट चुन लिया गया और आपने रिसर्च शुरू की,
हाँ, तब मुझे पता चला कि मुझे खुद भी कितना कम मालूम है। हालांकि मैं स्कूलों में क्या कहीं नहीं पढ़ाया जाता है, कहीं उनका जिक्र नहीं है, आ, मतलब हमारे टाइम में तो नहीं था, अब पता नहीं क्या स्कूल में पढ़ा रहे हैं, पर कोई कहीं कोई जिक्र नहीं था, कहीं कोई काला पानी में क्या क्या हुआ, क्यों उनको वहाँ भेजा गया, क्या, और, और एक सशस्त्र क्रांति भी एक हमारे देश में थी, उसका कोई जिक्र ही नहीं था।
यानी स्कूलों में कम पढ़ाया जाता है, कॉलेजेस में
हमेशा यही बताया गया था कि अहिंसा से हमें आज़ादी मिली है और किसी का कोई योगदान नहीं है, दो तीन लोगों ने ही हमको मिलके आज़ादी दिला दी। तो उस बारे में उससे मुझे गुस्सा भी आया कि एक इतना इंटरेस्टिंग और ग्रेट व्यक्तित्व जो उनका था वो लोगों तक क्यों नहीं पहुंचा। फिर जब मैंने हिंदी में, अंग्रेज़ी में किताबें पढ़नी शुरू की तो मोस्टली अंग्रेज़ी किताबों में जो एक तकबे के लोगों ने लिखी थी, एक पैराग्राफ में पूरी सशस्त्र क्रांति को नाप देते थे, भाई ये भी था, ये भी था, ये भी था, इन्होंने कुछ किया नहीं, कुछ कर नहीं पाए, कुछ नहीं हुआ।
माफी मांगते थे ये तो <laughs> यही लिखा होगा ना।
माफ़ी, Savarkar जी ने कभी माफ़ी नहीं मांगी, कोई माफ़ी वीर जो उनके नाम है, Savarkar जी माफ़ी वीर नहीं थे फॉर श्योर। वो माफ़ी जो माफ़ी नामा जो बोला जाता है वो एक्चुअली एक याचिका होती है जो कोर्ट में, अगर आप किसी का भी कोर्ट से पाला पड़ा हो या स्कूल में जब हमको एप्लीकेशन लिखवाते थे तो एक लैंग्वेज यूज़ करते थे, respected, your honour, yours obediently, yours faithfully. तो ये हर एक एक बेल प्ली होती थी जो कि सब सब ने लिखी थी। नेहरू जी के फादर ने तो बहुत स्ट्रांगली लिखी थी और उनको निकलवा भी लिया था, वो नाभा जेल में थे around after the first world war. तो ये सभी लिखते थे और ये कोर्ट का प्रोसेस होता है और Savarkar जी खुद लॉयर थे, तो उन्होंने ये ये याचिकाएं लिखी। उनका ये मानना था कि साम दाम दंड भेद कुछ भी करके यहाँ जेल में सड़ने से क्या होगा। पचास साल की आपको उम्र कैद दी गई हो, आपको पचास साल जेल में रहना हो, तो आप वहाँ पे बस जाके हार जाएंगे कि भाई ठीक है मैं जेल में हूँ। उन्होंने पूरी कोशिश की हर तरीके से कि यहाँ से मैं कैसे निकलूँ और जाके अपने स्वतंत्रता संग्राम में और अपने देश के लिए कल्चरली सोशली मैं क्या करूँ, वो बहुत योगदान दे सकूँ या या वो और कोई भी करेगा, कोई भी करेगा।
आज़ादी की लड़ाई में योगदान दे सकूं, इसीलिए उन्होंने बाहर आने की कोशिश की। तो क्यों?